आप देख रहे हैं anokha post.
रविवार को begusarai के इतिहास में एक नया अध्याय जुड़ गया है, जब पश्चिम बंगाल में हावड़ा जंक्शन से चलकर भाया मेन लाइन होकर बेगुसराय रेलवे स्टेशन पहली बार कोई train पहुंची, जिसके बाद begusarai station पर दैनिक रेलवे यात्री संघ के लोगों ने train चालक व असिस्टेंट चालक को माला पहनाकर खूब स्वागत किया। कोलकाता से चलकर train में बैठकर घर पहुंचने वाले यात्रियों का भी स्वागत किया गया। ट्रायल के तौर पर यह train सिर्फ एक फेरे के लिए स्पेशल train के रूप में चलाई गई थी, जिसके बाद इस train में यात्रियों ने जितना रेलवे का अनुमान था उससे ज़्यादा की बुकिंग करवाई थी। इस मौके पर रेलवे यात्री संघ महासचिव ने बताया कि एक साजिश के तहत हाट बाजार एक्सप्रेस को सहरसा भेजकर begusarai से कोलकाता के लिए उपलब्ध एकमात्र सीधी रेल सेवा को बंद कर दिया गया था। अब जरूरत है बेगुसराय रेलवे स्टेशन से हावड़ा की train मिलने पर लोगों को हाथीदह और मोकामा जाने से निजात मिल जाएगा। begusarai की कोलकाता से डायरेक्ट train मिलने पर begusarai में व्यावसायिक गतिविधियों को बल मिलेगा। begusarai station को विश्वस्तरीय स्टेशन बनाने की कवायद रेलवे द्वारा जारी है। बताते चले कि रविवार की सुबह इतिहास में पहली बार दीपावली को लेकर हावड़ा से चली one way special train Begusarai station पहुंची। हावड़ा से शुक्रवार की रात 10 बजे चली इस train के रविवार की सुबह नौ बजकर बारह बजे पहुंची। दैनिक यात्री रेलवे संघ के लोगों ने हावड़ा से begusarai नियमित तौर पर इस train को परमानेंट परिचालन किए जाने की मांग रेलवे से की है।